हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास फोर की ईवीएस का CHAPTER-17 पढ़ने जा रहे हैं और जिसका नाम है नंदिता मुंबई में। तो नंदिता आती है अपनी माँ का इलाज करवाने और यह भी देखती है कि मुंबई में जो है किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, कैसी सकरी गलियाँ होती है, झुग्गी झोपड़ियों में किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ना पड़ता है, पानी से लेके बिजली से लेके सभी चीज़ों में जो है वो दिक्कतों का सामना उन लोगों को करना पड़ता है। तो चलिए आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट किया जाए। तो देखिए नंदिता बोलती है कि आज मुझे मुंबई आए एक महीना हो गया, माँ तभी से अस्पताल में भर्ती है और उनके इलाज के लिए तो हम यहाँ गांव से मुंबई आए हैं। मुंबई एक बड़ा शहर, मुझे धीरे धीरे शहर की आदत पड़ गई, पर आज भी वह दिन याद है जब माँ और मैं मुंबई स्टेशन पर ट्रेन से उतरे थे। कितनी भीड़ थी। मैंने फटाफट माँ का हाथ पकड़ा और मैं सोच रही थी कि इतनी भीड़ में मामा कैसे दिखाई देंगे। तभी पीछे से ज़ोर ज़ोर की आवाज़ आई, नंदिता नंदिता। मुड़कर देखा तो मामा ही थे। स्टेशन से मामा के घर की ओर चले, पर यह क्या, फिर से इतनी भीड़ वाला इलाका, सकरी गली, दोनों तरफ साथ साथ सटी हुई झुग्गियाँ। उसी गली से होते हुए हम मामा के घर पहुँचे और यहाँ जो है एक कमरे में मामा, मामी, उनकी दो बेटियाँ और बेटा रहते हैं और अब मैं भी। वहीं बैठना, वहीं सोना, वहीं पकाना और वहीं नहाना। हमारे गांव के घर में भी जो है एक कमरा है, पर रसोई घर और नहाने की जगह अलग अलग है और बाहर आंगन भी है। तो अब आइए बात करते हैं पानी की किल्लत मुंबई में कैसे होती है। तो देखिए मैं मामी और सीमा के साथ सुबह चार बजे उठकर नल पर पानी भरने जाती हूँ। बाप रे, वहाँ पानी के लिए कितने झगड़े होते हैं। अगर पहुँचने में देरी हो गई तो समझो दिन भर का पानी भरा नहीं जाएगा। हमारे गांव में भी जो है, हमारे गांव के घर में भी नल नहीं है, लेकिन गांव में तालाब बीस मिनट की दूरी पर है और गर्मियों में जो है यह तालाब कभी-कभी जो तालाब का पानी सूख जाता है। तब क्या करते हैं, तब फिर घंटा भर चलकर नदी से पानी लाना पड़ता है। पर पानी के लिए इतने झगड़े तो नहीं होते, झगड़े ही नहीं होते। That means मामा की गली के एक कोने पर टॉयलेट बना है और गली के सभी लोग वहीं जाते हैं। इतनी गंदगी और बदबू, वहाँ जाने पर मुझे पहले तो मितली आती थी, मतलब उल्टी जैसा लगता था। अक्सर वहाँ पानी भी नहीं होता था, पानी साथ ले जाना पड़ता था। अब तो इन सब की आदत ही पड़ गई है। गांव में तो सब खुली जगह पर जाते हैं, लेकिन उसके लिए आदमी और औरतों की जगह अलग-अलग है। तो अब आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन कि नंदिता को गांव से माँ को मुंबई क्यों लाना पड़ा। क्यों लाना पड़ा? क्योंकि उसकी माँ बीमार थी और मुंबई में इलाज करवाने के लिए लाना पड़ा। नेक्स्ट है कि मामा की बस्ती के टॉयलेट में जाने पर नंदिता को पहले मितली क्यों आती थी? क्यों आती थी? क्योंकि वो गंदा और बदबूदार था उन लोगों का टॉयलेट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नंदिता को अपने और मामा के घर में क्या अंतर लगा? तो नंदिता के घर में एक आंगन, रसोई घर और बाथरूम था, लेकिन मामा के घर में एक ही कमरे में सभी लोग सोते थे, उसी में खाना बनाया जाता था और वहीं पे स्नान भी किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बस्ती के नल से पानी भरने और गांव में पानी भरने में जो है नंदिता को क्या अंतर जनाई पड़ा? तो देखिए बस्ती के नल जो है वो सुबह चार बजे ही लाइन लग जाती थी और बहुत झगड़े भी होते थे, लेकिन नंदिता के गांव में तालाब से पानी भरा जाता था और वहाँ पे कोई झगड़े नहीं होते थे। नेक्स्ट है कि तुम्हारे अनुसार क्या नंदिता के मामा की बस्ती में बिजली होगी? तो जी हाँ, मुंबई जैसा शहर है जिसमें तो चौबीस घंटे बिजली होती है, तो बिजली तो होगी ही होगी वहाँ पे। आगे बात करते हैं सीख ही लिया। मैं रोज़ माँ से मिलने बस से अस्पताल जाती हूँ। शुरू में तो बसों की भीड़ देखकर हिम्मत ही नहीं पड़ती थी उसमें चढ़ने की, और आदत जो नहीं थी डर भी लगता था, पर अब ठीक है, मुझे समझ आ गया कि कैसे लाइन में लगना है, कितने का टिकट लेना है और कहाँ उतरना है। बस्ती से कुछ दूर एक ऊंची बिल्डिंग है, वहीं सात घरों में मामी सफाई और बर्तन धोने का काम करती हैं। एक दिन मैं भी मामी के साथ वहाँ गई। देखने पर पहले मुझे लगा कि एक बड़ा घर है, पर नहीं, वे तो एक के ऊपर एक बने थे। मैं सोच रही थी कि इतनी सारी सीढ़ियाँ कैसे चढ़ूंगी, पर वहाँ तो लिफ्ट भी लगी थी, एक बड़े से लोहे के पिंजरे जैसी, उसमें पंखा, घंटी, बल्ब सभी लगे थे उसमें, है ना। और हम कितने सारे लोग उसमें घुस गए, बटन दबाया और झट से पहुँच गए। सच बताऊँ, मुझे पहले तो बहुत डर लगा था। अब आई दूसरे घर की बात, तो मामी सबसे पहले मुझे बबलू के घर ले गईं। उसका घर बारहवीं मंजिल पर था और कितना बड़ा था। बैठक, खाने का कमरा, सोने का कमरा सब अलग और रसोई भी अलग। वहाँ टॉयलेट भी घर के अंदर ही था। मामी को बबलू के घर का काम में टाइम तो बहुत लगा, पर ख़ास परेशानी नहीं हुई। रसोई घर में ही नल था और झरझर पानी बह रहा था। बबलू जो है उसने नहाने के लिए पानी की बाल्टी लगाई और टीवी देखने बैठ गया। कितना पानी बेकार बह गया और यह मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। इसका मतलब क्या है कि शहर के लोग जो है पानी वेस्टेज करते हैं, लेकिन जो झुग्गी झोपड़ियों में वहीं पे रहते हैं तो उन्हें पानी के लिए कितना स्ट्रगल करना पड़ता है। इसीलिए पानी को जो है वो बचाव करना चाहिए। मैंने जाकर नल बंद कर दिया। बबलू के घर में बड़ी बड़ी कांच की खिड़कियाँ थीं। मामी ने मुझे खिड़की से नीचे देखने को कहा। बबलू के घर की खिड़कियों से मामा की बस्ती दिखाई दे रही थी। बस्ती तो दिखाई दे रही थी, पर पता नहीं चल रहा था कि मामा का घर कौन सा है। ऊपर से नीचे सब कुछ खिलौने की तरह छोटा छोटा लग रहा था। मुझे डर भी कितना लगा था ऊपर से नीचे झांकने में। तो अब ये क्वेश्चन है कि शुरू में नंदिता को मुंबई में क्या क्या करने में डर लगता था? तो क्या क्या करने में डर लगता था? भीड़ वाली जगहों में जाने पे, बसों में चढ़ने में, ऊंची बिल्डिंग से नीचे देखने में और लिफ्ट चढ़ने में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मामा के घर और बिल्डिंग के मकानों में क्या क्या अंतर था? तो क्या अंतर था? देखिए, मामा की बस्ती पे तो देखिए सभी लोगों का एक ही टॉयलेट था, है ना? घर में नल नहीं था, अलग रसोई घर नहीं था और शीशे की खिड़की नहीं थी। लेकिन ऊंची बिल्डिंगों में क्या था? ऊंची बिल्डिंगों में सभी कमरे में अलग अलग टॉयलेट भी थे, रसोई घर और सभी बाथरूम में नल भी थे, ठीक है? अलग रसोई घर था और शीशे की खिड़की भी बनी हुई थी। तो ये जो है, ये अंतर क्यों था? क्योंकि मामा की बस्ती में रहने वाले लोग धनी नहीं थे और ऊंची बिल्डिंग में रहने वाले लोग धनी होते थे। पानी की चिंता के बारे में तो अब हमने पढ़ लिया, अब बात करते हैं नई चिंता एक। तो मामा ने कहा था कि वे मुझे मुंबई घुमाने ले जाएंगे। बस्ती के बच्चे चौपाटी की बहुत बातें करते हैं, सुना है वहाँ बड़े बड़े फिल्म स्टार भी आते हैं। काश जब हम वहाँ जाएं तो मुझे भी कोई फिल्म स्टार दिख जाए। तो आजकल मामा बहुत परेशान हैं, मैं उनसे मुझे मुंबई घुमाने को भी नहीं कह सकती। पिछले हफ्ते कुछ लोग बस्ती खाली करने की नोटिस भी दे गए थे। अब यहाँ बड़ा होटल बनेगा। तो मामा ने बताया था कि पिछले दस सालों में उन्हें तीसरी बार नोटिस मिला है। जो लोग यहाँ रह रहे हैं उन्हें अपना घर बनाने के लिए कोई दूसरी जगह दी जा रही है। इस झुग्गी के बदले जो जगह मिली है वह शहर से बहुत दूर है, समझो शहर का दूसरा कोना। वहाँ ना पानी पीने पीने का पानी है और ना ही बिजली। पता नहीं वहाँ कोई बस भी जाती है या नहीं। मामा इतनी दूर से काम पर कैसे आएंगे? कितना ज़्यादा पैसा लगेगा और कितना ज़्यादा टाइम भी। और मामी, उनको वहाँ काम मिलेगा भी या नहीं? अगर मामा नई जगह चले गए तो मैं माँ से मिलने कैसे आऊँगी? माँ तो अभी पूरी तरह से ठीक भी नहीं हुई है। तो ये देखिए, सीटेट पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताती हूँ कि इससे क्वेश्चन कैसे बनेगा। कि इससे क्वेश्चन ये बनेगा कि जो जो व्यक्ति जो या जो परिवार झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, जब उन्हें दूसरी जगह भेजा जाता है तो उन्हें किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ये जो है ऑप्शन के रूप में दे देंगे कि किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आपको ऑप्शन तो चारों सही लगेंगे, लेकिन which one is most hundred percent कौन सा जो है आंसर सही होगा वो आपको बताना होगा। तो मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि सीटेट का जो क्वेश्चन है कोई भी आपको नहीं बता सकता कि ये क्वेश्चन आएगा। आपको जो है डिस्क्रिप्टिव वे में पढ़ना ही होगा सारे चैप्टर को, और आपको पूरे चैप्टर को समझ के उसका सार क्या निकला है वो चीज़ आपको निकालनी ही पड़ेगी। इसलिए पूरा चैप्टर पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए, अब ये क्वेश्चन है कि मामा को अपना घर क्यों बदलना पड़ रहा था। जैसे कि हमने देखा कि उन्हें बस्ती खाली करने का नोटिस दिया गया था और बस्ती वाली जगह पे क्योंकि होटल बनना था। नेक्स्ट है कि क्या तुमने कभी अपना घर बदला, और यदि हाँ तो किन कारणों से। तो हाँ, मैंने तो अपना घर बदला है, क्योंकि जैसे फादर लोग, हमारे फादर का यदि प्रमोशन होता है तो रूम भी चेंज करना होता है, ऐसे A type, B type, C type ऐसे चेंज होता है। तो मतलब मुझे तो बहुत दिक्कतों का सामना कर, दूसरे घर में जाना, उसकी पुताई करवाना, वहाँ एडजस्ट होना, और हमारे जो पास पड़ोस हैं वो भी अलग अलग हो जाते हैं तो उनसे इंटरेक्शन बहुत कम रहता है, धीरे धीरे जो है इंटरेक्शन बढ़ता है। तो मतलब क्या बताऊँ, बहुत चीज़ों की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। नेक्स्ट बात करेंगे कि क्या तुम्हारे परिवार के लोगों को काम के लिए दूर जाना पड़ता है और वे कहाँ जाते हैं और कितनी दूर जाते हैं। तो मेरे पिताजी जो ऑफिस जाते हैं तो उनका जो है ऑफिस दस किलोमीटर दूर है, तो वो जो है इतनी दूर जाते हैं। नेक्स्ट है कि क्या मामा की बस्ती को हटाकर वहाँ पर होटल बनाना ठीक है? तो मेरे हिसाब से बस्ती के लोग जो है वो ज, उस ज़मीन के मालिक हैं तो ठीक नहीं है, और यदि वे उस ज़मीन के मालिक नहीं हैं तो फिर ठीक है। नेक्स्ट है कि इससे किसको फ़ायदा होगा? तो इससे किसको फ़ायदा होगा? ज़मीन और होटल के मालिकों को फ़ायदा होगा। और इससे किसको परेशानी होगी? तो परेशानी तो जाहिर सी बात है ना, बस्ती वाले लोगों को ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या तुम किसी ऐसे परिवार को जानते हो जिन्हें नंदिता के मामा के परिवार की तरह परेशानियों का सामना करना पड़ा हो? तो बिल्कुल जानती हूँ, जिन्हें रोड बनाने के कारण जो है घर छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ता है, दूसरी जगह जाने पर उन्हें काफ़ी परेशानी होती है। हालांकि सरकार द्वारा दिए गए मुआवजे से उन लोगों का नया और अच्छा घर बना लिया जाता है, तो सरकार जो है वो मुआवजा भी देती है, लेकिन शायद वो उनके लिए जो है दिक्कतों का सामना करना ही पड़ता है, दिक्कतें कम नहीं होती है उनकी। तो इस चैप्टर में मैं बताऊं कि आपको ये लगा होगा कि इस चैप्टर में क्या ऐसा इंपॉर्टेंट हुआ सीटेट पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस चैप्टर में ये हुआ कि जो लोग मुंबई की झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं उन्हें किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, तो ये डिस्क्रिप्टिव वे में आपसे सीटेट में पूछ सकता है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर अब मुझे बताइए आप। और और मैं आपको एक और बात बता दूं सीटेट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सीटेट में आपको सब चीज़ पढ़ना है, सब चीज़, सब चीज़ का मतलब सब चीज़। आपको टू द पॉइंट नहीं पढ़ना है, कॉन्सेप्ट देखना है कि इस चैप्टर को पढ़ने का कॉन्सेप्ट क्या है और ये चैप्टर हमें बताना क्या चाह रहा है, तो ये चीज़ आपको पढ़ना पड़ेगा। मैं 2018 के पेपर की बात करूँ तो आप आपसे मैं ये बताऊँ कि सिलेबस के अंदर का कुछ नहीं पूछा गया था, लेकिन लेकिन मोटिव यही था, जो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन आए थे और हमारा दिमाग जो है पूरा खंगाल दिया गया था। हमें तो लग रहा था कि क्या आ गया पेपर, बट थोड़ा सा कंसंट्रेट होंगे तो आपका पेपर बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ और मैं यहीं अपनी वाणी को विराम देती हूँ और आगे चलेंगे फिर नेक्स्ट चैप्टर में। और चलिए मैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much.